Hello friends, नमस्ते। MADHU AB KITCHEN में आपका स्वागत है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए। आज हम बनाने जा रहे हैं kachhe kele ki sabji। सबसे पहले आठ कच्चे केले लीजिए और इसे डंठल से काट कर अलग कर दीजिए। आप हाथों से भी तोड़ सकते हैं डंठल को। जब सारे केले डंठल से अलग हो जाए तब अच्छे से केले को धो दीजिए। केले के धोने के बाद में अच्छा से पोंछ दीजिए। पोंछने के बाद में केले को धीरे-धीरे चाकू के सहारे इसका छिलका उतार दीजिए। इसी तरह सारे केले का छिलका उतार देना है। जब केला सारे छिल जाए तब इस केले को एक इंच बराबर मोटा मोटा काट लेना है। देखिए वीडियो में जैसे दिखाया गया है, इसी तरह सारे केले को काट लेना है। फिर इसे एक बड़ा सा बर्तन में डालिए। एक चौथाई चम्मच haldi powder डालिए, आधा चम्मच नमक डालिए, आधा चम्मच lal mirch powder, दो चम्मच बेसन, आधा चम्मच jira powder, एक चम्मच सरसों का तेल डालिए और सबको मिला लीजिए। जब मिल जाए सारे केले तब इसको साइड में रख दीजिए। फिर कढ़ाई को अच्छा से गरम कीजिए। जब कढ़ाई गरम हो जाए तब इसमें दो चम्मच तेल डालिए। तेल को अच्छी तरह गरम होने दीजिए। जब तेल गरम हो जाए तब इसमें कटे हुए केले को डाल दीजिए। एक साथ पूरा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा डालिए। फिर इसे मीडियम आंच पर उलट-पलट कर इसे 80% पकने तक इसे भूनना है। जब 80% पक जाए और केला सॉफ्ट हो जाए तब इसे निकाल दीजिए। फिर बचा हुआ केले को तेल में डालिए। इसे भी मीडियम आंच पर सॉफ्ट होने तक इसको पकाना है। फिर इसे निकाल दीजिए।
बचा हुआ तेल में दो हरी मिर्ची डालिए, दस बारह कली लहसुन का, एक इंच अदरक को काट कर डालिए और सबको हल्का भून लीजिए। फिर इसमें एक बड़ा साइज़ का प्याज मोटा मोटा काट कर डालिए, इसको भी थोड़ा भून लीजिए। जब यह भून जाए तब एक बड़ा साइज़ का टमाटर रफली कटा हुआ डालिए। इसको भी गलने तक पकाना है। जब हल्का गल जाए टमाटर तब तक पका लीजिए। देखिए टमाटर हल्का गल गया है, तब गैस को बंद कर दीजिए और इसे पूरी तरह ठंडा होने दीजिए। जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए टमाटर, प्याज, लहसुन, तब इसे छोटी वाली मिक्सी जार में डाल दीजिए। फिर इसे पीस लीजिए। देखिए मसाला बनकर तैयार हो गया है। फिर कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालिए। तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें आधा चम्मच जीरा, दो खड़ी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता को तोड़कर डालिए और सबको मीडियम आंच पर कैरकल होने दीजिए। जब कैरकल हो जाए तब इसमें पिसा हुआ मसाला डाल दीजिए। फिर आधा कप मसाला वाला पानी डालिए और सबको मीडियम आंच पर हल्का भून लीजिए। फिर इसमें हम एक चौथाई चम्मच haldi powder, एक चम्मच lal mirchi powder, एक चम्मच dhaniya powder, एक चम्मच jira powder, एक चौथाई चम्मच gol mirch powder डालेंगे और सबको मीडियम आंच पर भून लेंगे। मसाले से जब तक तेल नहीं निकलता है तब तक मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है। देखिए मसाले के ऊपर से तेल निकलने लगा है। फिर इसमें हम दो गिलास पानी डाल देंगे। फिर इसे मिला लीजिए। स्वाद के अनुसार नमक डालिए। फिर ग्रेवी में अच्छा उबाल आने दीजिए। जब ग्रेवी में अच्छा उबाल आने लगे तब भुने हुए केले को डालिए और इसे चला लीजिए। पाँच से छः मिनट तक इसे मीडियम आंच पर पकने दीजिए। पाँच से छः मिनट के बाद में पक जाने के बाद में एक चम्मच kasturi methi ऊपर से डालिए, एक चम्मच gram masala, एक चम्मच बटर या घी डालिए और सबको मिला लीजिए।
आप अपने हिसाब से ग्रेवी रख सकते हैं। गैस को बंद कर दीजिए और ढक्कन लगा दीजिए। कुछ देर इसी तरह छोड़ दीजिए। कुछ देर के बाद में देखिए हमारा टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हो गया है। आप इसे रोटी, चावल या पूड़ी सबके साथ खा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।